सब्सक्राइब करें मेडिशन नौलेज हिंदी को सबसे पहले मेडिशन से जुड़ी जानकारी के लिए तर्वा स्टन ओप्तलमिक सॉलूशन ये एक आई ड्रॉप है जो की एलकॉन लेबोरेटीज के दुआरा बनाए जता है इसके अंदर एक सिंगल मॉलुकूल टर्वा पोस्ट 14 mg जो इसके अंदर डाला गया है तता ये 2.5 ml का रहता है तता इसका MRP 755 रुपेज रहता है तो टर्वा स्टन ओप्तलमिक सॉलूशन के बारे में मैं कम्प्ली जानकरी देने वाला हूँ इस वीडियो में कि इसको कब डॉक्टर के दुआरा रिकमेंडेट किया जाता है तता इसको लगाने से आपको क्या बेनिफिट होगा आपकी आँखों में तता किस केस में इसको दॉक्टर अप्तलमिक देते हैं तो कम्प्ली जानकरी के लिए वीडियो को आन्द तक जरूर देके तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बात तर्वास्टन ओप्तलमिक सॉलूशन जो की ट्रीटमेंट करते हैं गुलकोमा और ओकुलर हाइपर टेंशन में गुलकोमा एक डिसी देर जो कि आँखों के उपर ज्यादा प्रेसर होता तब यह होता है तता इसको ज्यादा लगा रहे हो आप डॉक्टर की सला से नहीं लग तो आपको कुछ साइड उपेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं जैसे कि आपके आँखों में पेन हो सकता है तता फोरन बोडी सबस्टेंड आपके आँखों में आ सकते हैं तता आई डिसकंपेक्ट लग सकता है आपको आँखों के अंदर खुडली हो सकता है तता ओकुलर हा नहीं यूज़ कर रहे हैं तो इसका कोई साइड उप्रेक्ट नहीं है तता इसको इजिली यूज़ कर सकते हो टार्वास्टन ऑप्टर्मिक सॉलुशन जो की पोस्ट ग्लेंडिन एनलियर्स है जो की वर्ट करता है तता इंक्रीज करता है एकुलर हुमर को तता यह लोवर कर देता है आई के प्रेसर को जिसके कारण जो आँखों के अंदर ग्लाइकोमा होता है वो कम हो जाएगा तता इसको आपको डॉक्टर की सला से यूज़ करने का और दिन में दो बार या एक बार जैसे डॉक्टर बोले उतना ही यूज़ करने का है तता जब भी इसको नेक्स में पूछ सकते हो अदर्वाज जो डिस्केप्सम में इमेल आइडिया वहाँ पूछ सकते हो चैनल पर और वीडियो पर पहली बर आप विजिट किये हो तो हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबा दे ताकि जब भी में नेक्स्ट वीडिय मैं तब तक के लिए अपना ख्याल रखें